लगता हूं हाँ वाँ लगता है महीने भर का नहीं साल भर का स्टॉप भर गया हाँ हो गया क्या अरे अरे ये क्या धोखा मुझे जले भी लेने वापस जाना होगा हाँ नहीं एक भी जलेवी नहीं बची आ चाचु को जलेवी बहुत पसंद है उनके लिए थोड़ी जलेवी ले लेता हूँ अंकल थोड़ी जलेवी दे ना बेटा एक भी जलेवी नहीं बची मैंने महीने भर की जलेवि आज ही एक दिन में ही बेच दी एक दिन में ऐसा कैसे एक भले आदमी ने सारे शहर में मुफ्त में जलेवि बटवा दी दो लाग की जलेवी दो लाग की जलेबी लगता है चाचु जैसा ही जलेबी का कोई बड़ा शौकीन होगा अरे चाचा सिर्फ जलेबी से क्या होगा हां लोगों की और भलाई करो क्योंकि जितनी भलाई उतनी मलाई एक काम क्यों नहीं करते ये डिकलेर कर दो कि इस मॉल में अगले आधे घंडे के लिए शौ समय में बहुत सारी फलाई सुनो सुनो अगले आधे गंटे के लिए आप सब इस मॉल से जो खरीदना चाहे खरीतो पैसे मैं परूँगा अरे अगले आधे घंटे के लिए मन्चाई शापिक वो भी फ्री अरे चल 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 जू ये आधा घंटा मुझसे कोई नहीं छेन सकता अरे बल्लाजी कहा यह छोटी टीवी ले रहे हो वाह महेंगी वाले टीवी रखी है वोलो फायदी मेरोगे अबी जाता हूँ उहाँ बल्लाजी हटो ना रास्ती से पंबी तुम्हारी वज़े से मैं महेंगी वाली टीवी से दूर हो गया जाचू यह मॉल में ऐसी अफरत अफरी क्यों मची हुई है अभी बताता हूँ यह लीजे सर आपका बिल ओ जी थैंक यू थैंक यू चार बजे लॉट्री आफिस पर इधर गए वो बताश दूड़ो ले मेरे जूते खराब कर दिये चाचू भागो आए मेरे जूते खराब कर दिये कहां चले गए वो वह ढूंडो दॉल के घेच आप वो रहे हमारे जूते खराब करके अब दूसरी जगा पर नई दुकान भी डाल ली आप ये शूप ऑलिश का काम मुझे कुछ ठीक नि लग रहा इस से हमारे शिरीर के पुर्जे अलाग हो सकते हैं और शिरीर के पुर्जे जोड़ना गाडियों के पुर्जे जोड़ने जितना असान नी होता वह अब मुझे कोई तूसरा काम टूनदा होगा आ, क्या हुआ भाई, आ, मैंने कहा था, मेरे अलावा तुम्हें कोई जॉब नहीं डेगा, आ ये बात गांत बान लो आ, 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 दूसरा काम मिल गया, जाचू वे मैंने सारी गाड़ियों का ओयल बदल दिया है अब वो रास्ते पर मखण की तरह दोड़ेंगी और मैंने तुम्हारे इंजेन ओयल का पूरा स्टॉक ही बदल दिया अब दोड़ना तो दूर गाड़ियां ज़्यादा दूर तक चलेंगी भी नहीं इस बार तो चाचा को बिजनेस बंद करके मेरे पास आना ही होगा अब इस जीब को क्या हुआ चिचे लगता है ओई खतम हो गया सामने चाचा का गैरेज है वहां ठीक करवा लेते है चाचा जी जरा जीब को ठीक कर दो हमें बहुत दूर जाना है ओ जी अभी लो जी ओ जी लगता है इसका ओईल खतम हो गया है बस बस चाचा जी ये सफाई रहने दो अरे ये तो रुकने का नाम ही नहीं ले रहा है ऐसे तो ये पीछे रखी हुई चाचा टीम का गोल कीपर लेफ्ट हांडिड है इसलिए उसका जुकाव गोल पोस्ट के बाई और है, इसलिए हमें ज्याद से ज्यादा अटाग राइट साइड से करना चाहिए सुनो, उनकी टीम राइट साइड से अटाग करेगी, तुम राइट साइड वे चौकरने रहना, ठीक है? पंदूपनी ने राइट साइड से अटाक किया, पर उनका ये डिसीजन रॉंग हो गया, भतीजा ने भी किया बार बार राइट से अटाक, पर गोल कीपर को जैसे पहले ही पता है, वो तो राइट में ही खड़ा है, अजीब बात है, ये गोल कीपर अचानक से लेफ्ट से राइट साइड में कैसे आ गया, जैसे इसे पहले से हमारी टीम की प्लाइनिंग के बारे में पता हो, मामा, टाइम फॉर मैगनेट होकी स्थिकल, दिखाता हूं अपनी आयन बॉल का कमाल, अब बॉल है फल और मिमिकरी के कंट्रोल में, पर या अचानक बॉल इनके नजर के सामने से खाल कैसे हो गई, इनके नजर में आ गई है एक नई बॉल, पर ये बॉल नहीं, ये तो निकला किसी मुर्गी का अंटा, अहां, पंपी, अब बॉल गई तो गई कहां, आँ, बॉल है बिट्टो के पास पर चाचा को नहीं आई गोल कीपिंग राज, और के बार बिट्टो ने अपना पहला गोल, ये तो शुरुआत है, आगे आगे देखो होता है क्या, इस बार होकी स्टिक लंदी होगी, बंदुम्नी जी, बॉल मेरी तरफ पास पीजिए, रहे तनी जल्दी भी के अब तीचे, जरा इनके मजे तो लेने दे, और हिम्मत है तो बॉल मुझसे लेकर दिखाओ, बंदुम्नी जी, अब हमारी टीम में हो या बिट्टू के, उसके लिए गोल क्यों कर रही हो, हाँ? इस बार मुझे बॉल बिट्टू की तरफ पास करनी है, यह क्या, बंदुम्नी ने खुद ही बिट्टू को पाल पास कर दिया, और बिट्टू ने मौके के वाइदार ठाथ के लिए, क्या बात है, चाचा बतीजा का स्कूटर अपने काया नहीं, हाँ, मुझे तो लगा वहीं जीतेंगे, पर वो तो कहीं दिखाई भी नहीं दे रहे, यह स्कूटर बे कहा ले जा रहा है, चाचू भूल गए, यह स्कूटर आटमाटिक मोड पर चल रहा है, रास्ती की सारी रुकावट को कैसे पार करना है, यह अच्छी तरह जानता है, कुईपती जे वो तो ठीक है, पर इस आने वाली रुकावट का क्या, यह कैसा शौट कट रास्ता है, अब इस नाले को कैसे पार करेंगे, यह अज इसे वाले का को बार जाना है, पराता है, यह यह, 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 यह! यह, यह! चाचू यह स्कूटर हमें सही जगा पर लेकर आया है अच्छा तो चाल पतीजा चाचा पतीजा का स्कूटर रेस में तो आ गया लेकिन सबसे पीछे है तुम देखना वो जल्दी सबसे आगे निकल जाएंगे जी चाचा पतीजा की होगी क्राइब का पावर क्राइब मास्टर चोगावर कोई मुझसे आगे ने जा सकता चाच क्या हाहाँ चाचु जाचु श्कूटर को मोड़ो अगरा हम इस बाइक से टकरा जाएंगे वे पतीजे तु पूल गया वे श्कूटर आटोमेटिक चल रहा है अपड़ा रास्ता खुद बदल लेगा चाचु आटोमाटिक बोड तो सिफ रेस ट्रैक पर पहुशने तक था यह कोई है क्या रब कीजें चाचु डरीये मत देखते है कौन सा बटन क्या है यह कमान चाचु यह कुदान हो गया हुए झाचु हुए